नमस्कार दोस्तों, RPM DRIVE की एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हमारा जो वीडियो रहने वाला है वो है मारुति सुजुकी Celario और टाटा Tiago के बीच में कंपैरिजन। तो हाँ दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं इन दोनों का कंपैरिजन। दोस्तों देखिए, अभी अभी मारुति की next generation hatchback Maruti Suzuki Celerio अभी अभी लॉन्च हुई है। इसकी खास बात यह है कि कंपनी ने इसे सेकंड जनरेशन में लॉन्च किया है और इसमें 12 से ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स को भी दिया गया है। ठीक है, अब इसमें सबसे ज़्यादा पहली चीज़ तो ये है कि इसमें सबसे ज़्यादा माइलेज देने वाली कार बन गई है दोस्तों इस सेगमेंट में। कंपनी ये दावा कर रही है कि ये 26.6 से किलोमीटर पर लीटर की फ्यूल एफिशिएंसी देती है। कुल मिलाकर अगर बात करें तो नई Celario hatchback सेगमेंट में ब्लू बाई आई बेबीट बन गई है। 2014 में जब पहली बार Celario को लॉन्च किया गया था तो इसमें पहली बार एएमटी का विकल्प भी दिया गया था। वहीं कई लोगों को याद नहीं होगा कि Celario को 2015 में डीजल इंजन के साथ भी उतारा गया था। हालांकि 2017 में कंपनी ने डीजल वेरिएंट को बंद कर दिया था। वहीं नई Celario का सीधा मुकाबला टाटा मोटर्स की entry level hatchback Tata Tiago से होने जा रहा है। टाटा ने पिछले साल ही Tiago का फेसलिफ्ट लॉन्च किया था। वहीं इसी साल कंपनी ने फिर से अगस्त में Tiago का एनआरजी एडिशन को भी उतार दिया है। आइए डालते हैं इन दोनों के कारों के डायमेंशंस, इंजन और कीमत पर एक नजर। सबसे पहले बात करते हैं डायमेंशंस की। कहा जा रहा है कि नई Celario पहले से बड़ी है, बावजूद इसके Tiago की लंबाई चौड़ाई ज्यादा है। हालांकि व्हील बेस Celario का ज्यादा है, जिससे ज्यादा लेगरूम मिलता है। वहीं Celario की ऊंचाई भी ज्यादा है। बूट स्पेस के मामले में Celario आगे है। तो ये रही दोस्तों लिस्ट इसके डायमेंशंस की, आप भी चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों अब इसके फीचर्स की बात कर लेते हैं। पहली पीढ़ी की Celario फीचर्स के मामले में कुछ खास नहीं थी, लेकिन नई पीढ़ी की Celario को फीचर रिच बनाया गया है। hatchback में 7 इंच का टच स्क्रीन मिलता है जो एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले को सपोर्ट करता है। इसके अलावा semi instrument digital cluster, AC, push button start stop, keyless entry, all four power window, steering mounted controls, 15 inch alloy wheels, fog lamps, remote keyless entry, electrically foldable ORVMs, driver seat height adjustment जैसे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। वहीं अगर Tiago की बात करें तो Tiago में एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले सपोर्ट के साथ 7 inch touch screen, automatic AC, 8 speaker Harman sound system, steering mounted controls, height adjustable seat driver, remote keyless entry, fully digital instrument cluster, auto fold ORVMs, puncture repair kit और कूल्ड ग्लव बॉक्स भी मिल जाता है। अगर दोनों में तुलना करें तो Tiago में fully digital instrument cluster, cooled glove box और ऑटोमेटिक एसी का फीचर वो है एडिशनल है, यानी कि अतिरिक्त है। तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं इन दोनों के सेफ्टी फीचर्स की। तो दोस्तों Celario में फ्रंट ड्यूअल एयरबैग, EBD के साथ ABS, brake assist, reverse parking sensor, speed sensing door lock और ऑटोमेटिक वेरिएंट के लिए हिल होल्ड असिस्ट भी दिया गया है, जो भारतीय सुरक्षा नियमों के अनुरूप हैं। वहीं Tiago में front airbags, ABS, EBD के साथ corner stability control, reverse parking camera, speed alert system जैसे फीचर्स मिलते हैं। इसके अलावा NCAP ग्लोबल क्रैश टेस्ट में Tiago को 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग भी दी गई है। वहीं Celario का अभी तक कोई क्रैश टेस्ट नहीं हुआ है। इसके अलावा Celario में इस सेगमेंट में पहली बार हिल होल्ड असिस्ट का फीचर भी मिल जाता है। तो दोस्तों चलिए अब चलते हैं इनके इंजन स्पेसिफिकेशंस की तरफ। दोस्तों नई मारुति सुजुकी Celario में next generation K ten C one point O litre three cylinder dual jet engine का इस्तेमाल किया गया है, जो dual variables valve timing VVT के साथ आता है। यह इंजन 66 bhp की पावर और 89 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है, जो मैनुअल और AMT दोनों गियरबॉक्स ऑप्शंस में उपलब्ध है। Celario में यह भी दावा किया गया है कि इंजन सभी वेरिएंट्स में CO2 उत्सर्जन को 19% तक कम करने में सक्षम है। तो दोस्तों अगर हम Tiago की बात करें तो Tiago में 1.2 लीटर 3 सिलेंडर इंजन मिलता है, जो 85 bhp की पावर और 113 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। वहीं यह इंजन 5 स्पीड मैनुअल और AMT gearbox दोनों में आता है। दोस्तों इससे सीधे सीधे ये कयास लगाया जा सकते हैं कि Celario के मुकाबले जो टाटा Tiago है वो इंजन के मामले में ज़्यादा परफॉर्म करती है। अगर Celario के माइलेज की अगर हम बात करें तो 24.97 किलोमीटर प्रति लीटर से 26.68 किलोमीटर प्रति लीटर तक का कंपनी दावा कर रही है। वहीं टाटा Tiago का माइलेज 19.8 किलोमीटर का कंपनी दावा करती है। अगर हम इनके कीमतों की बात करें तो दोस्तों मारुति सुजुकी Celario की एक्स शोरूम कीमत वेरिएंट के आधार पर 4.99 लाख रुपए से 6.94 लाख रुपए तक आती है। वहीं यह hatchback 7 वेरिएंट्स में उपलब्ध है। अगर हम Tiago की बात करें तो Tiago की एक्स शोरूम कीमत 4.99 लाख रुपए से लेकर 7.05 लाख रुपए तक के बीच में है। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप इसी तरह के ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़े हुए वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को तुरंत से सब्सक्राइब भी कर लें। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद।